महाराष्ट्र के विभिन्न हिस्सों में भारी बारिश देखने को मिली है। इस बारिश के कारण नदी नाले उफान पर हैं, जिसके चलते किसान संकट में हैं। वहीं राज्य के धुले जिले में भी लगातार हो रही बारिश से किसानों के खेतों में बारिश का पानी जमा होने से कृषि फसलें सड़ने लगी हैं। इससे किसानों की चिंता बढ़ गई है। वहीं लगातार बारिश से कपास, मक्का, बजरी, मूंग, उड़द और मिर्च की फसलें नष्ट हो गई हैं, जिससे उत्पादन में भारी कमी आ सकती है। असल में बारिश का पानी मिट्टी में नहीं रिसने से फसल पीली हो गई है। धुले तालुका के टांडा कुदाने, वलहाने, हड़सुने आदि गांव में लगातार बारिश हो रही है। इस बारिश के कारण खिली हुई फसल में पानी जमा हो चुका है। वहीं लगातार हो रही बारिश से अब तक मिर्च की फसल भी सड़ चुकी है। किसानों ने इस साल जिले में तीन से साढ़े तीन हजार हेक्टेयर में कपास की बुआई भी की थी। सोयाबीन की खेती भी बड़े पैमाने पर किसानों ने की, लेकिन भारी बारिश से फसलों को नुकसान होने लगा है, जिससे किसान परेशान हैं। राज्य में मौजूदा बारिश से कुछ फसलों को फायदा हुआ है, तो वहीं कुछ फसलों के लिए ये बारिश हानिकारक सिद्ध हुई है। लगातार हो रही बारिश का असर कृषि फसलों पर पड़ता दिखाई दिया है। फसलों के पीले पड़ने से उत्पादन में कमी की संभावना बढ़ती जा रही है। इसके चलते किसान लगातार परेशान हैं और इस बीच मौसम विभाग ने इस महीने भी अच्छी बारिश की संभावना जता दी है। बारिश अधिक होने की संभावना से किसान संकट में है। किसानों का कहना है कि बारिश से हो रही फसलों के नुकसान का सरकार से मुआवजे की मांग कर रहे हैं। वहीं मुंबई के साथ ठाणे, पुणे, नासिक जिलों में भी भारी बारिश राज्य के विभिन्न हिस्सों में देखने को मिली है। इस बारिश से लगातार नदियां भर रही हैं। वहीं पालघर, नासिक, रायगढ़, रत्नागिरी जिलों में भी भारी बारिश हुई है। इस बीच मौसम विभाग की ओर से दिए गए पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य में बारिश होने की संभावना आगे भी है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों में कोंकण सहित पश्चिम महाराष्ट्र में भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। इसीलिए किसानों से सतर्क रहने की भी अपील की गई है। Bureau report, market times TV.